हम यह sum solve कर रहे हैं जिसमें में बुला गया है कि given figure triangle ABC है X and Y are two points lying on side BC, BC पे point X and Y है BX is equals to CY, DX parallel to AC, YE parallel to AB and हमें प्रूव करना है DE parallel to BC अभी ऐसे question में आपको एक दिवाख लगाना है कि आपको प्रूव करना है DE parallel to BC अभी अगर हमें theorem पता हो तो अगर AD upon DB is equals to AE upon EC इतना हमें प्रूव कर दो AD upon DB is equals to AE upon EC तो उसका मतलब कि यह parallel है DE and BC तभी possible है DEBC parallel होगा तभी जाकर AD upon DB, AE upon EC प्रूव हो जाएगा तो हमारा जो काम है प्रूव का वो हो जाएगा अभी इसके लिए हमें strategy बनानी है तो हम क्या करेंगे तो सबसे पहले अगर यह पूरे diagram में यहाँ मैं फिर से बना रहा हूँ अगर यह पूरे diagram में सिर्फ यह line होती है that is DX वाली तो यह है मैं फिर से naming भी कर रहा हूँ DX ABC तो अगर यह DX parallel to AC दिया गया है तो यह हो जाएगा AD upon DB is equals to BX upon XC and this is my result number 1 अभी हम EY वाली line की बात करेंगे same triangle रहेगा मैंने triangle बना दिया यहाँ पे सिर्फ में बनाने वाला हूँ EY EY and हमें बुला गया है कि EY is parallel to AB यहाँ पे ABC अभी इसके से मैं conclude कर सकता हूँ that यहाँ पे जैसे ADDB था वैसे यहाँ पे AEEC होगा AE upon EC equals to जैसे यहाँ पे BX BXXC था वैसे यहाँ पे CY YB होगा अभी इसमें आप देख सकते हो कि AD upon DB and AE upon EC यानि कि AD upon DB AE upon EC यह दोनों equal true हो जाए तो इसका मतलब यह हो जाएगा कि B parallel to XY लेकिन यह तभी possible है जभी यह दोनों side equal हो तो अभी हमारा workout इस पे रहेगा तो इसमें आप देख सकते हो कि यह result कहीं substitute हो रहा है BXCY Yes तो यह BXCY तो यहाँ पे मैं BX लिख सकता हूँ और यह YB की बात करते हैं तो अगर मैं prove कर दूँ के YBXC same है YBXC same है तो मेरा काम हो जाएगा अभी इसके लिए मुझे क्या करना है तो यहाँ पे BY is equals to मैं बोल सकता हूँ BY is equals to BX plus XY same way CX is equals to मैं बोल सकता हूँ CX is equals to मैं बोल सकता हूँ CY CY plus XY that is YX और XY same अभी यहाँ पे आप देख सकते हो कि XY XY तो same है बात रही BX and CY की तो BX and CY तो यहाँ से equal है तो अभी यह पूरी right hand side same होगे तो मैं बोल सकता हूँ BY is equals to CX तो यहाँ पे मैं लिख दूँँगा BY की जगा पे CX तो यहाँ पे CX हो जाएगा BX is equals to CY दिया गया है तो यह CY की जगा मैं BX लिख दूँगा यह AE upon EC as it is है अभी यह right hand side same होगे yes same होगे XC, CX same ही है तो मैं इससे conclude कर सकता हूँ AD upon DB sorry let me write clearly DB is equals to AE upon EC और जिख से conclude हो गया DE parallel to BC so I hope it helps, thank you 1 MÀ